हेलो दोस्तों, मैं हूं Vaibhav Sharma और आज हम सेवेंथ क्लास की जो NCERT की ज्योग्राफी है उसका हम चैप्टर है जो एट चैप्टर है human environment interaction the tropical and subtropical region. तो इससे पहले वाले लेक्चर में हम पार्ट वन कवर कर चुके थे, जिस पार्ट वन में हमने कुछ पार्ट कवर कर लिया था। अब इसी लेक्चर, इसी चैप्टर का हम लेक्चर टू है जो पार्ट टू है, और पार्ट टू में हम दूसरा पार्ट कवर करेंगे, बाकी बचा हुआ जो पोर्शन है इस चैप्टर का उसको कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम पहले देखते हैं कि पिछले वाले हम लेक्चर में क्या कवर कर चुके थे। तो ये दो टॉपिक में बटा हुआ था हमारा लेक्चर। तो एक तो था life in the Amazon basin, कि अमेज़न बेसिन में जीवन क्या है, बेसिन वेसिन के बारे में थोड़ा आप बात कर चुके थे। और दूसरा आज ये जो है जिस पे आज हम डिस्कशन करेंगे, पार्ट टू है जो इस चैप्टर का, Ganga, life in the Ganga and the Brahmaputra basin, कि गंगा और ब्रह्मपुत्र, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र बेसिन में जीवन, कैसा जीवन है, कैसी वहां की वाइल्ड लाइफ है, कैसी वहां की वेजिटेशन है, क्या वहां पे लोग कैसे निवास करते हैं, क्या खेती करते हैं, कैसे रहते हैं, इस चीज के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो हम <laughs> कल हम बेसिन देख चुके थे, बार-बार नहीं देखेंगे कि कैचमेंट एरिया होती है, मुख्य नदी अपनी सहायक नदियां जिस क्षेत्र के पानी को बहाकर ले जाती है उसी को उस नदी मुख्य नदी का क्या बेसिन कहते हैं। और हमने अच्छे से समझाया भी था, अमेज़न पढ़ा रहे थे लेकिन हमने गंगा बेसिन के बारे में बताया था कि ये क्या गं-, गंगा बेसिन है, पूरा कैचमेंट एरिया है। तो आज भी हम देखेंगे इसी चीज को। तो वर्षा वन भी हम देख चुके थे, ये सारी चीजें हम अमेज़न बेसिन के बारे में देख चुके थे। तो आज हम बात करेंगे Ganga, life in the Ganga Brahmaputra basin के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले देखो बेटा, गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन की बात है तो गंगा यहाँ से निकलती है और ऐसे करके जाती है ये। अभी हम ये भी देखेंगे ये कितने डिग्री लैटिट्यूड लॉन्ग पे है। तो ये सारी ऐसी ब्रह्मपुत्र ये आती है असम में और ये ऐसे करके ये ऐसे ये यहाँ पे डेल्टा बना देती है और इनमें छोटी छोटी रिवर्स मिलती हैं, जैसे ऐसे गंगा में आके ऐसे यमुना मिली, तो यमुना में चंबल, बेतवा, केन, टोन, सोन मिलती गंगा में, फिर महानदी इधर आ जाके मिल जाती है, ठीक है। ऐसे ही इसमें लोहित मिलती है, कोपिली मिलती है, सुबनसिरी है, कामेंग है, बहुत सारी, और इधर सिक्किम से आती है तीस्ता मिल जाती है बांग्लादेश में आके। तो ये छोटी छोटी नदियां। तो ये पूरा जो है ये क्या है, मुख्य नदी, ये जो पीली वाली दिख रही है मुख्य नदी है, ये, ये वाली जो नदी है ये बेटा कौन सी नदी है, ये ब्रह्मपुत्र नदी है।
ब्रह्मपुत्र। जब रिवर सिस्टम पढ़ाएंगे तो उसमें देखेंगे हम कौन-कौन सी रिवर है। तो ये ब्रह्मपुत्र रिवर है और ये वाली जो रिवर है ये बेटा कौन सी रिवर है, ये गंगा रिवर है, ठीक है, गंगा रिवर है। और ये जो है इसकी जो ये छोटी-छोटी है, ये सहायक नदियां हैं जिन्हें हम कहते हैं ट्रिब्यूटरी। ये क्या है, ये यमुना है, ठीक है, ये चंबल है। अब इसमें दो नदियां मिल गई आके, ऐसे करके ये, तो ये मेरा कहने का मतलब है ये जो पूरा जो क्षेत्र आपको दिख रहा है, ये पूरा जो एरिया दिख रहा है, ये जोन, इस जोन को क्या कहते हैं, इस जोन को कहते हैं गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन, गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन। आशा करता हूं आप ये चीजें समझ में आ रही होंगी। अब हम गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन की कुछ लोकेशन देख लेते हैं, क्या-क्या लोकेशन है। तो हम लोकेशन की बात करें तो इससे पहले वाले लेक्चर्स में हम पढ़ा चुके हैं आपको कि जो भारत देश है हमारा वो कहाँ पे बस है। ये इक्वेटर है जिसे भूमध्य रेखा कहते हो, और इसके ऊपर जाती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जिसे कर्क रेखा कहते हो। और भारत जो हमारा है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे बसा हुआ है, ठीक है, मध्य से पार्ट से जाती। ये जो है हमारा पोर्शन, ये मैप अभी नहीं बना पाएंगे पूरा यहाँ से सही से, लेकिन ये पोर्शन है ये ट्रॉपिक ऑफ, तो ऊपर वाले पार्ट में जो है ये वाला जो पार्ट है ये गंगा बेसिन का पूरा पार्ट है, ठीक है। तो ये कौन से क्षेत्र में आता है, ये जो आपके क्षेत्र आता है उपोष्ण कटिबंधीय है। जो ये वाला जो क्षेत्र आता है ये कौन सा है, ये उपोष्ण Subtropical Region है, Subtropical Region में आता है, उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में आता है, कटिबंधीय क्षेत्र में आता है, जो आपका 10 डिग्री नॉर्थ से लेके 30 डिग्री नॉर्थ, मतलब 10 डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेके दस, 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच में जो पार्ट पाया जाता है ये वाला, ये जो पार्ट पाया जाता है ये पूरा, ये, ये वाला पार्ट को क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं गंगा बेसिन, ठीक है। कि ये बेसिन है उपोष्ण में 10 डिग्री उत्तर से लेके 10 डिग्री 30 डिग्री उत्तर अक्षांश के मध्य पाया जाता है। तो ये किसके, तो आशा करता हूँ ये चीज समझ में आ रही होगी, 10 डिग्री उत्तर से 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश के मध्य पाया जाता है, अक्षांश जो लैटिट्यूड है उसके मध्य पाया जाता है। कौन सा, हमारा गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन की बात कर रहा हूं। और इसकी हम ट्रिब्यूटरी देख ही चुके हैं, इसकी ट्रिब्यूटरी क्या क्या है, तो इसकी ट्रिब्यूटरी क्या क्या है बेटा, ये देखो इसकी ट्रिब्यूटरी है, जैसे इसकी गंडक है, रामगंगा इधर आके गोमती है जिसपे लखनऊ शहर बसा हुआ है, कोसी रिवर है बिहार में जाके गंगा में मिल जाती है, घाघरा है, राप्ती है, इधर चंबल नदी यमुना में मिलती है, यमुना से फिर जाके गंगा में ड्रेन हो जाती है। तो ये सारी क्या है इसकी ट्रिब्यूटरी, ऐसी इसकी कोपिली ये यहाँ के मिलती है, लोहित रिवर मिलती है, सुबनसिरी मिलती है, कामेंग रिवर, ये सारी रिवर्स इसकी सहायक नदियां हैं। और ये पूरा बॉर्डर क्षेत्र है वो क्या है, गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन है। ठीक है, आशा करता हूं ये समझ गए। जब आपको चैप्टर पढ़ाएंगे नदियों वाला तब हम उसमें देखेंगे कौन सी रिवर का कौन सा, कौन कौन सी सहायक रिवर है, लेफ्ट ट्रिब्यूटरी, राइट ट्रिब्यूटरी, इन सब चीजों के बारे में जानेंगे जैसे हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से पूछा जाता है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम बेसिन की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं। जो गंगा और ब्रह्मपुत्र आपका बेसिन है, इस बेसिन की, इस बेसिन की कुछ आपकी प्रॉपर्टीज भी हैं, कुछ मुख्य विशेषताएं भी हैं। अब वो मुख्य विशेषताएं क्या हैं, उन मुख्य विशेषताओं की बात कर लेते हैं। कुछ मुख्य विशेषताएं हैं और वो मुख्य विशेषताएं क्या होती हैं आपकी, उन मुख्य विशेषताओं की बात करते हैं। पहली तो मुख्य विशेषता ये देखते हैं कि जो गंगा ब्रह्मपुत्र है वो मैदानी क्षेत्र है, पर्वतीय में आता है, हिमालयन फुटहिल्स हैं, सुंदरबन डेल्टा, ये सारी चीजें आ जाती हैं कि क्या है। पहली अगर देखें तो जो अगर हम बात करें गंगा और ब्रह्मपुत्र है, वो क्या है, एक मैदान है जहां पे नदियां बह रही हैं, पर्वतीय क्षेत्र में भी आ जाता है ये बेसिन आपका, हिमालयन जो फुट हिल्स है उसमें भी आ जाता है। भी बताएंगे हिमालयन जो गिरिपाद होता है, हिंदी में गिरिपाद कहते हैं, फुट हिल्स, ये जो पर्वत है उसके ये वाला जो पार्ट होता है, ये पर्वत है उसके इधर जो फुट हिल्स वाला पार्ट है उसको गिरिपाद कहते हैं। तो समझ गए होंगे आप। सुंदरबन डेल्टा भी आ जाता है इसमें, सुंदरवन डेल्टा जहां पे नदी क्या है, बे ऑफ बंगाल में समुद्र से मिलती है। तो मैप पे देखो ये वाला पार्ट है, ये क्या है, इसमें एक मैप लगाना भूल गए। ये वाला जो क्षेत्र है ये डेल्टा क्षेत्र है। ये जो आपका पर, पर्वतीय भाग है, क्योंकि हिमालयन पूरा रीजन है, ये वाला, ये वाला रीजन है, ये हिमालयन रीजन है पूरा अरुणाचल प्रदेश वाला। वहीं ये वाला भाग है ये मैदानी क्षेत्र है, ये पूरा असम और ये उत्तर प्रदेश बिहार वाला ये मैदानी क्षेत्र आ जाता है आपका। और वहीं ये फुट हिल्स आ जाती है जहां से ये निकलती है और थोड़ा नीचे उतरती है हरिद्वार साइड में, तो ये आपकी फुट हिल्स आ जाती है हिमालय, जैसे यहाँ पे भी उतरती है हिमालयन गिरपाद आता है। और ये पूरा सुंदरवन डेल्टा, ये डेल्टा आ जाता है। तो ये सारे क्षेत्र क्या है, इसकी विशेषताएं हैं। अब बट आपने असा जब ये वाला पढ़ा था, हम्म, अमेज़न बेसिन पढ़ा था, अमेज़न बेसिन में ज्यादा अपॉर्चुनिटी वो नहीं थे, पर्वत पर्वत ये पर्वत था ज्यादा, लेकिन ये यहाँ पे आपको डेल्टा वेल्टा ये सब चीजें देखने को नहीं मिली थी। ठीक है, तो आशा करता हूँ ये चीज समझ, ये इसकी विशेषता है गंगा और ब्रह्मपुत्र बेसिन की।
दूसरी है, अगर हम विशेषता दूसरी देखें तो दूसरी विशेषता क्या है बेटा, कि चाप झील पाई जाती है। अब चाप झील हम पिछले वाले आपको जब सिक्स क्लास के NCERT के जो लेक्चर पढ़े हैं उनमें हमने आपको बताया है, चाप झील पाई जाती है। कैसे? नदी जब मिएंडरिंग करती है मैदानी क्षेत्र में आके तो क्या करती है, वो कटाव करती रहती है, तो ऐसे करके पोर्शन कट जाता है, फिर वो अलग हो जाता है, वो पानी भरा रहता है, झील एक झील टाइप की बन जाती है, उसी को चाप झील कहते हैं। तो ये भी इसका एक पार्ट हो गया, तीसरी दूसरी विशेषता हो गई इसकी। दूसरी तीसरी है यहाँ की, अगर हम जलवायु देखें, यहाँ की जलवायु कैसी है बेटा, यहाँ की जलवायु मानसूनी है। कैसी है? मानसूनी जलवायु पाई जाती है यहाँ पे। अब मानसूनी जलवायु क्या है देखो, अब जब मानसूनी जलवायु पाई जाती है तो मानसून कब कब आती है, अगर देखी जाए तो मध्य जून से लेके जून, मध्य जून से लेके मध्य सितंबर तक आपको मिलेगी देखने को। भाई सितंबर तक देख लो, एक जून पे आप, आपको स्ट्राइक कर जाती है भारतीय कॉन्टिनेंट सब कॉन्टिनेंटल पे, इसके बाद धीरे धीरे वो बढ़ती है आगे की तरफ, ठीक है। तो जब मानसून चैप्टर पढ़ाएंगे तो उसमें देखेंगे ढंग से, अभी तो फिलहाल ये देख लो यहाँ की जलवायु कैसी है। मानसून जो गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन है, यहाँ की जलवायु मानसूनी जलवायु है, मानसून के द्वारा होती है। तो यहाँ पे जो गर्मियां होती हैं, समर होती है, जब ग्रीष्म ऋतु होती है, समर सीजन होती है, तो समर सीजन ग्रीष्म ऋतु में क्या होती है, गर्मी पाई जाती है, समर बहुत ही ज्यादा वार्म वेदर होता है। कैसा वेदर होता है? वार्म। और वहीं शीत ऋतु जब विंटर पाई जाती है, शीत ऋतु मतलब विंटर, और जब विंटर पाई जाती है तो विंटर में यहाँ का वेदर कैसा मिलता है, यहाँ ठंडा मिलता है, ठंडी मिलती है आपको, विंटर कोल्ड वेदर मिलता है आपको, ये चीजें मिलेंगी आपको यहाँ पे। देखो सर्दियां होंगी तो आपको विंटर देखने को मिलेगी, ठीक है, कोल्ड वेदर होगा यहाँ पे, और ग्रीष्म ऋतु काफी गर्मी होती है, गर्म होता है, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये चीजें आपको समझ में आ रही होंगी। तो अब हम दूसरी चीज देख लेते हैं कि देखो बेसिन की बात कर लेते हैं कि बेसिन यहाँ का जो है, बेसिन क्षेत्र में विभिन्न प्रकार की स्थलाकृतियां हैं। अब यहाँ पे क्या है, आपको विभिन्न प्रकार की स्थलाकृतियां। ये जो गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन है, इस गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन में आपको विभिन्न प्रकार की स्थलाकृतियां मिलेंगी, जिसे कहते हैं लैंड फॉर्म। अब लैंड फॉर्म्स आपको कैसे मिलेंगे विभिन्न प्रकार के, बात करते हैं हम उन पे। देखो जनसंख्या के वितरण में अगर देखा जाए पर्यावरण की प्रमुख भूमिका होती है जनसंख्या वितरण। अब एक चीज देखो कि ये आपका क्या है, पर्वतीय क्षेत्र है, और इसके नीचे जैसे ये गंगा नदी आई तो ये मैदानी क्षेत्र, ये वाला जो पोर्शन है ये आपका कैसा है, नदियां हैं, ट्रिब्यूटरीज मिल रही हैं इसमें, और ये आपका मैदानी क्षेत्र हो गया। कैसा क्षेत्र हो गया, मैदानी। थोड़ा डायग्राम से समझने की कोशिश करो, ये पर्वतीय क्षेत्र है, और ये नदी जब आपकी मिलती जाके है ओशियन से, ये आपका ओशियन है, बे ऑफ बंगाल है, तो यहाँ पे आपका डेल्टा बना देती है। ये आपका डेल्टाई क्षेत्र है, ये आपका डेल्टाई क्षेत्र है। अगर हम बात करें कि गंगा की, कि गंगा जो है ये पर्वतीय क्षेत्र है। पर्वतीय क्षेत्र कैसा, ढाल वाला होगा, ढाल है, स्लोप है, स्लोप वाला क्षेत्र होगा तो यहाँ पे लोग ज्यादा रहेंगे कम रहेंगे? इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने में भी दिक्कत होगी, सामान को जो खाने पीने के रोजमर्रा की चीजें उनकी भी आवश्यकता होगी, तो उनको भी आसानी से प्रोवाइड नहीं हो पाएंगी वो चीजें। तो यहाँ पे लोगों का बसाव कैसा होगा, लोग कम रहेंगे, यहाँ पे लोग कम रहेंगे क्योंकि पानी भी तेज बढ़ रहा है, खेती कर नहीं सकते, कृषि कर नहीं। वहीं अगर मैदानी क्षेत्र में आए तो मैदानी क्षेत्र में क्या होता है, मैदानी क्षेत्र में यहाँ पर नदी का पानी स्लो हो जाता है, धीरे धीरे बहती है और भी नदियां आके बहती हैं। और यहाँ की मिट्टी कैसी होती है, यहाँ की जो सॉइल होती है, जो मिट्टी होती है वो कैसी होती है बेटा, वो मिट्टी यहाँ की फर्टाइल होती है, उर्वरता होती है, उपजाऊ होती है, उपजाऊ फर्टिलिटी होती है उसमें। और जब फर्टिलिटी ज्यादा होगी, उर्वरकता ज्यादा होगी, मतलब उपजाऊ मिट्टी होती है, तो कृषि भी क्या होगी, कृषि अच्छी होगी। तो लोग जहां कृषि अच्छी होगी, प्रोडक्शन ज्यादा होगा, लोग रहने का, उनके खाने पीने की व्यवस्था होगी, आराम से प्लेन एरिया है, घर भी बना सकते हो, मकान भी यहाँ पे बना लोगे। तो ये सारी जब सुविधाएं होंगी तो लोग यहाँ पे क्या होंगे बेटा, ऑटोमेटिकली लोग यहाँ पे लोग ज्यादा होंगे, मीठा पानी मिलेगा आपको पीने के लिए, लोग ज्यादा निवास करेंगे मैदानी क्षेत्र में। वहीं अगर हम डेल्टाई क्षेत्र की बात करें तो डेल्टाई क्षेत्र में क्या खारा पानी मिलेगा आपको, ज्यादा पानी की समस्या मिलेगी आपको, खेती की थोड़ा मिट्टी इतनी उपजाऊ नहीं होगी, तो यहाँ पर भी लोग कैसे रहेंगे, लोग यहाँ पे भी बेटा कम मिलेंगे आपको, कम लोग रहेंगे, ज्यादा लोगों की नहीं मिलेगी, जनसंख्या ज्यादा नहीं मिलेगी। तो आपको यहाँ पे जनसंख्या घनत्व की बात करें, अगर हम एक टर्म है जनसंख्या घनत्व, कि जनसंख्या घनत्व क्या है, कि जनसंख्या घनत्व कहाँ पे मिलेगा आपको, मैदानी क्षेत्र में आपको जनसंख्या घनत्व क्या है, यहाँ पर आपको जनसंख्या घनत्व ज्यादा मिलेगा, घनत्व। अब जनसंख्या घनत्व की बात कर लो, क्या होती है जनसंख्या घनत्व, तो एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में रहने वाले लोगों की संख्या, ये मानना एक वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र है, वन वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र है, इस क्षेत्र में जितने लोगों, जितने भी लोग रह रहे हैं उन लोगों की जो संख्या है उसी को जनसंख्या घनत्व कहते हैं। तो मैदानी क्षेत्र में ज्यादा जनसंख्या घनत्व होगा ना कंपेयर टू डेल्टाई क्षेत्र या आपके पर्वतीय या ढलान वाले क्षेत्रों के। तो इसका वन लाइनर क्वेश्चन भी बन सकता है, एसएससी जैसे सवाल को एग्जाम है उनमें बन सकता है सवाल कि जनसंख्या घनत्व निम्न निम्नलिखित में से जनसंख्या घनत्व किस क्षेत्र में ज्यादा होगा, दे देगा मैदानी क्षेत्र, लोग पर्वतीय क्षेत्र। अब आपको रीजन पता लग गया क्यों मैदानी क्षेत्र में जनसंख्या, ऐसे पढ़ते हैं तो आपके एग्जाम के लिए ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा। तो जनसंख्या घनत्व भी जान गए क्यों जनसंख्या घनत्व ज्यादा होगा। तो हम एक चीज और देख लेते हैं। अब देखो जनसंख्या घनत्व के यहाँ मिट्टी कैसी है, आप ये तो समझ गए कि जनसंख्या जो पॉपुलेशन डेंसिटी है, जनसंख्या घनत्व जिसे हम कहते हैं पॉपुलेशन, पॉपुलेशन डेंसिटी। अब पॉपुलेशन डेंसिटी क्यों ज्यादा होगी? पॉपुलेशन डेंसिटी ज्यादा होने का रीजन यही है कि यहाँ की मिट्टी कैसी है बेटा, यहाँ की मिट्टी उपजाऊ है। कैसी है? उपजाऊ है, फर्टिलिटी उसमें ज्यादा है, क्रॉप ज्यादा अच्छे से हो सकती है, मैक्सिमम ज्यादा से ज्यादा क्रॉप होगी, लोग बेच भी सकेंगे, खा भी सकेंगे, और समतल एरिया है, लोगों को घर भी बना सकेंगे अच्छे से। पहाड़ी एरिया पे उन्हें घर बनाने में इंफ्रास्ट्रक्चर में दिक्कत होगी उन, ठीक है। तो ये पॉपुलेशन डेंसिटी इसीलिए ज्यादा होती है। पॉपुल घनत्व ज्यादा कब होता है? जब मिट्टी उपजाऊ है, इसलिए यहाँ का घनत्व क्या है? ज्यादा, जनसंख्या घनत्व भी ज्यादा मिलेगा। लोग कैसे हैं? लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या है? लोगों का जो मुख्य व्यवसाय है, व्यवसाय मतलब जो क्या लोग काम कर रहे हैं, व्यवसाय, मुख्य व्यवसाय क्या है? कृषि है। लोग ज्यादा कृषि करते हैं, मिट्टी की फर्टिलिटी ज्यादा है, उर्वरता है, ठीक है। अब यहाँ की मुख्य फसल देखो तो मुख्य फसल क्या मिलेगी? मुख्य फसल आपको मिलेगी देखने को, मुख्य जो फसल है वो आपको देखने को कौन से मिलेगी? जैसे धान, इस क्षेत्र में धान ज्यादा होता है। गंगा ब्रह्मपुत्र क्षेत्र में आप यूपी, बिहार, पश्चिम बंगाल, असम उधर चले जाओ, आपको धान की खेती बहुत करते हैं ये लोग, ठीक है। धान ज्यादा मिलेगा आपको देखने को। तो इन चीजों की खेती क्यों? क्योंकि धान के लिए क्या, धान के लिए आपको वर्षा चाहिए, पानी चाहिए, और यहाँ पे क्या है, अधिक वर्षा होती है भाई। धान की खेती के लिए पानी ज्यादा चाहिए। देखो आगे एक फोटो लगा हुआ, ये देखो, ये धान की खेती कर रहा है, पैडी क्रॉप, धान खेती जिसे पैडी क्रॉप बोलते हैं, पैडी। अब देखो ये इन्होंने क्या किया, खेत में इन्होंने बाड़ा टाइप का बना लिया, उसमें पानी भर दिया, पानी भर के उसने उसमें क्या किया, ये देखो एक एक करके एक एक रोपिंग कर रहे हैं, रोप रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या है, इसके लिए क्या है, ये गंगा ब्रह्मपुत्र के मैदानी क्षेत्र में ही ज्यादा होता है, क्योंकि पानी की अधिकता, पानी मानसूनी, एक तो जलवायु मानसूनी है, ऊपर से गंगा और ये बेसिन से इनसे पानी की भी आपूर्ति हो जाती है, तो यहाँ पे इसीलिए कि धान की खेती मुख्य फसल है यहाँ के लोगों का। ठीक है, तो आशा करता हूँ ये चीज समझ। अन्य फसलें भी करते हैं ये लोग। अब अन्य फसलें क्या करते हैं उन पे ध्यान दे लेते हैं। अन्य फसलें ये लोग क्या करते हैं, जैसे ये लोग गेहूं, यूपी में सबसे ज्यादा गेहूं भारत में यूपी में होता है गेहूं, गन्ना की खेती, गेहूं के बाद ये मक्का की खेती भी करते हैं, मक्का की खेती करते हैं। ज्वार, चना, बाजरा, ज्वार, चना, बाजरा, बाजरा, ये सारी खेती ये लोग करते हैं। इन सब चीजों को एग्रीकल्चर में ये सारी एक्टिविटीज, इन ये जो भी क्रॉप्स हैं ये सारी नकदी फसल, कमर्शियल क्रॉप्स भी करते हैं बेचने के लिए, नकदी फसल जैसे कमर्शियल क्रॉप बोलते हैं, जैसे गन्ना। अब गन्ना करते हैं, उसको बेचते हैं, उसका आपकी शुगर बनती है, शक्कर बन, जो आपका गुड़ है, ये सब चीजें बनती हैं, तो मार्केट में बेचते हैं, कमर्शियल क्रॉप है। ठीक है, जूट है, ये सारी चीजें क्या है इस क्षेत्र में, जो गंगा बेसिन क्षेत्र है इसमें बहुत की जाती है। जूट आपको ये पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश यहाँ पे बहुत ज्यादा मिलता है, ये लोग जूट की खेती करते हैं बहुत ज्यादा। वहीं अगर हम पश्चिम बंगाल की बात करें, पश्चिम बंगाल, वेस्ट, वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल की बात करें तो पश्चिम बंगाल में बेटा क्या मिलेगा, पश्चिम बंगाल हो गया, असम हो गया, यहाँ पे आपको सबसे ज्यादा खेती किस चीज की मिलेगी, ये लोग चाय के बागान करते हैं, चाय के बागान। देखो, ये देखो चाय के बागान है, ये चाय के बागान है, ये कहाँ है, पश्चिम बंगाल, जो दार्जिलिंग क्षेत्र है, ये जो भारत का नक्शा है, ये, ये, ये ऐसे करके आते हैं, ये नेपाल है, और ये, ये वाला देखो, एक सेकेंड बनाते हैं, और ये, ये जो है ये दार्जिलिंग, ये पूरा यहाँ पे ये सब बागान, चाय के बागान ही होती है। ये असम का क्षेत्र है, यहाँ पे भी चाय की बागानी होती है। ये सारे पार्ट में क्या है, चाय की बागानी करते हैं ये लोग। ठीक है, तो पश्चिम बंगाल असम में आपको क्या है, चाय की बागानी देखने को मिलेगी, चाय के बागान। वहीं आपको अगर हम बिहार असम की बात करें तो यहाँ पे क्या करते हैं, ये हम सारी गंगा ब्रह्मपुत्र जो बेसिन है उसमें क्या-क्या क्रॉप होती हैं, हम उसके, उसकी बात कर रहे हैं। सिल्क का उत्पादन करते हैं ये लोग। सिल्क, सिल्क के कीड़े क्या हैं, सिल्क के कीड़ों का पालन करते हैं, सिल्क के कीड़ों को पालते हैं और उसको पाल के क्या करते हैं, सिल्क उत्पादन करते हैं। सिल्क उत्पादन ये कहाँ मिलेगा? ये आपको बिहार, असम, ये पूरा गंगा बेसिन है, गंगा बेसिन में ही सिल्क का उत्पादन करते हैं। मंद ढाल पे आपको वेदिकाओं वाली फसल मिलेगी। ये देखो, ये वेदिका टेरेंस फार्म, फार्मिंग कहते हैं इसे, ठीक है, वेदिका कृषि कहते हैं, वेदिका कृषि। ये आपको कहाँ मिलेगी? और ये वेदिका कृषि आपको मिलेगी, ये पहाड़ी के जो मंद ढाल पे करते हैं ना, वहां पे मिलती है। क्योंकि यहाँ पे देखो ये स्टेप फार्मिंग, ये देखो इन्होंने क्या सीढ़ियां बना रखी हैं। अगर ये सीढ़ियां ना बनाए तो सिंचाई के लिए पानी रुकेगा नहीं, मिट्टी भी नहीं रुकेगी, जो पोषक तत्व होंगे मिट्टी में वो बह के चले जाएंगे, ढाल वाला रीजन हो, इसलिए स्टेप फार्मिंग ऐसे करके करते हैं। ये, ये वेदिकाएं बना लेते हैं छोटी छोटी, ये देखो, ये देखो, ये, ये इन्होंने वेदिकाएं बना रखी हैं जिससे पानी और मिट्टी की जो भी न्यूट्रिएंट है वो बचे रहते हैं और ये अपने खाने पीने तक की जो होती है कृषि कर लेते हैं। ये कहाँ मिलेगी आपको? ये ज्यादातर आपको जो, आ, फुट हिल्स हैं, उत्तराखंड है, या आपकी हैं ये अरुणाचल प्रदेश है, यहाँ पे ज्यादा आपको ये सारी चीजें मिलेंगी। ठीक है, तो आशा करता हूँ ये चीज आपको समझ में आई होगी। तो स्टेप फार्मिंग, वहीं डेल्टा क्षेत्र में अगर हम जाएंगे तो डेल्टा क्षेत्र में आपको वहां पे भी फसलें आपको मिलेंगी। डेल्टा क्षेत्र में आपको मैंग्रोव की फसल ज्यादा करते हैं। वहीं हम डेल्टा क्षेत्र की बात करें तो डेल्टा क्षेत्र में बेटा कौन सी फसल मिलेगी आपको? जो सुंदरबन डेल्टा अभी आपको मैप पे दिखाया था ना उधर, तो वो सुन डेल्टा क्षेत्र में आपको मैंग्रोव की फसल ज्यादा मिलेगी, मैंग्रोव के फॉरेस्ट मिलेंगे, मैंग्रोव वन मिलेंगे आपको उस टाइप के। और ये सब क्या है, गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन है जो, उसकी ही उसमें होने वाली जो भी एक्टिविटी है ये जो उसकी बात कर रहे हैं। वहीं अगर हम बात करें तो ये चीजें, दोनों चीजें देख चुके हो आप। वहीं अगर हम बात करें कि यहाँ पर जो वनस्पतियां, ये तो कृषि की बात कर ली, अगर हम देखें कि जो विभिन्न भू आकृतियों के अनुसार वनस्पति में भी भिन्नता मिलती है, विभिन्न भू आकृतियों के अनुसार आपकी वेजिटेशन है, जो वनस्पतियां हैं, वनस्पतियों में भी आपको क्या मिलेगी, वनस्पतियों में भी भिन्नता देखने को मिलेगी। अब देखो कैसे, अगर हम भारत के उत्तराखंड की बात करें, अगर हम एक मैप ड्रॉ कर लें तो ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा। एक रफली मैप ही बना लेते हैं भारत का।
ये रफली मैप है और ये भारत का रफली मैप है। अगर हम देखें तो ये तो आपका हिमालयन उत्तराखंड हो गया, ये हिमालयन फुटहिल्स हो गई, ये आपकी हिमालयन रेंज हो गई पूरी, और ये मैदानी क्षेत्र हो गया, ये डेल्टाई क्षेत्र हो गया, ठीक है। तो अगर हम यहाँ की बात करें कि विभिन्न भू आकृतियों के अनुसार वनस्पतियों में भी भिन्नता मिलेगी। अगर आप, आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे कुछ और वनस्पति, इससे पहले पिछले वाले लेक्चर में हम पढ़ा चुके हैं वनस्पतियों के बारे में। भाई मैदानी क्षेत्र में आओगे तो आपको कुछ और वन, मैदानी क्षेत्र में आओगे तो आपको क्या-क्या वनस्पति मिलेंगी, जैसे सागवान, शीशम, नीम, आम, पीपल, ये सारे आपको पेड़ देखने को मिलेंगे। इतने सारे आपको पेड़ देखने को मिलेंगे मैदानी क्षेत्र में। अगर इन दोनों मैदानी क्षेत्र में देखेंगे, भाई ब्रह्मपुत्र के मैदानी क्षेत्र में देखोगे तो आपको बांस, ब्रह्मपुत्र के, ये ब्रह्मपुत्र का मैदानी क्षेत्र है, यहाँ आपको बांस के झुरमुट देखने को मिलेंगे। बांस, बांस के झुरमुट, झुरमुट मतलब होता है एक जगह झुरमुट, झुरमुट मतलब होता है बांस क्या होता है, एक जगह ऐसी करके ऐसे इकट्ठा, एक जगह से ऐसे इकट्ठे हो जा निकलते हैं तो उसको झुरमुट कहते हैं। तो ये आपको झुरमुट देखने को मिलेंगे बांस के, ठीक है। वहीं डेल्टा क्षेत्र में अगर हम बात करें, डेल्टा क्षेत्र में आ जाएं तो डेल्टा क्षेत्र में आपको क्या मैंग्रोव के वृक्ष मिलेंगे, मैंग्रोव के पेड़ मिलेंगे, ये डेल्टा क्षेत्र में मिलेंगे मैंग्रोव के पेड़। ये सारी गंगा क्या है, भू आकृतियां चेंज हो रही हैं। जो गंगा मैंने विशेषता अभी पीछे पढ़ाई थी कि इस विशेषता की बात की थी कि एक इसकी विशेषता क्या है, इसकी एक विशेषता बेटा ये है कि यहाँ पे पहली वाली देखो कि मैदानी, पर्वत, हिमालय, गिरपा हर चीज है, लेकिन ये किसमें नहीं था, ये अभी जो अमेज़न बेसिन पढ़ा चुके हैं उसमें इतनी विशेषताएं नहीं थी, इसमें है। तो भू आकृतियां चेंज हो रही हैं आपकी। वहीं उत्तराखंड, ये जो उत्तराखंड है, ये सिक्किम है और ये आपका अरुणाचल प्रदेश है, यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर बेटा आपको क्या मिलेगा, आपको ठंडी जलवायु मिलेगी और तीव्र ढाल वाले भागों में क्या मिलेंगे, यहाँ पे क्या होती है आपकी ठंडी जलवायु मिलेगी। अब जलवायु जब ठंडी होगी, इससे पहले वाले हम लेक्चर में पढ़ा चुके, क्या है ये तीव्र ढाल भी है। अब तीव्र ढाल, ठंडी जलवायु, तो यहाँ पे आपको क्या है, चीड़ है, देवदार है, जो ऐसे करके वृक्ष जाते थे, ये पढ़ाए थे यहाँ पे पिछले वाले लेक्चर, पिछले से पिछले लेक्चर में बताए थे। तो ये सारे आपको पेड़ देखने को मिलेंगे कहाँ पे, आपको सिक्किम हो गया, उत्तराखंड के ढलान क्षेत्र हो गया, आपका सिक्किम हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, क्योंकि ये भी तो गंगा बेसिन में ही आता है, ये भी तो सारा पार्ट गंगा बेसिन में ही आता है।
तो आशा करता हूं कि जो भू आकृतियां चेंज हो रही हैं बेसिन में, तो वनस्पतियों में भी भिन्नता देखने को मिल रही है आपको, तरह तरह की आपको वनस्पतियों में भिन्नता देखने को मिल रही है। अब हम आ जाते हैं ब-, वन्य जीव की तरफ कि वन्य जीव कैसे हैं। तो गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन के वन्य जीव देखते हैं, वाइल्ड लाइफ। हम बात कर लेते हैं वन्य जीव की, जिसे कहते हैं वाइल्ड लाइफ। वाइल्ड लाइफ कि वाइल्ड लाइफ कैसा है यहाँ का। तो देखो यहाँ पे आपको गंगा ब्रह्मपुत्र, गंगा नदी में आपको क्या क्या मिलेगा। आपको गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन में अगर देखो तो आपको बाघ मिल जाएंगे, टाइगर रिजर्व है, बाघ मिल जाएंगे, हिरन मिल जाएंगे, आपको शेर मिल जाएंगे, बंदर मिल जाएंगे, हाथी देखने को मिलेंगे, जैसे मानस टाइगर रिजर्व असम में है हाथी। आपको एक सींग वाला गेंडा देखने को मिलेगा, एक सींग वाला गेंडा जिसे राइनो बोलते हो, देखो शायद इमेज लगाई है, ये है वन हॉर्न राइनो जिसे कहते हैं एक सींग वाला गेंडा। ये देखो, ये दिख रहा है इसका एक सींग, ठीक है। ये आपको कहाँ मिलेगा? ये मायना मानस जो आपका वाइल्ड लाइफ जो असम में है उसमें मिलता है, ये फॉरेस्ट है ना, वहां पे मिलता है। वह एक सींग वाला गेंडा मानस या काजीरंगा, इन दोनों में से किसी में एक में है, तो मुझे याद नहीं आ रहा फिलहाल, इसको देख लेना एक बार, सर्च कर लेना, ठीक है। तो ये सब क्या है? ये ब्रह्मपुत्र के मैदानी क्षेत्र में पाया जाता है। ये क्या है? ये ब्रह्मपुत्र के मैदानी क्षेत्र में मिलेगा आपको, और कहीं नहीं मिलेगा। ये मैदानी क्षेत्र में आपको देखने को मिलेंगे ये वाइल्ड लाइफ। ये एक सींग वाला गेंडा हो गया, बाघ हो गया, हिरन हो गया, बंदर हो गया, हाथी हो गया। और आपकी डेल्टा क्षेत्र में अगर हम देख लें तो डेल्टा क्षेत्र में आपको क्या मिलेगा? जो आपको डेल्टा क्षेत्र है तो डेल्टा क्षेत्र में आपको बंगाल टाइगर देखने को मिलेगा। बंगाल टाइगर, इमेज नहीं लगाई है आई थिंक उसकी, हाँ इमेज नहीं लगी है। बंगाल टाइगर देखने को मिलेगा आपको, घड़ियाल देखने को मिलेगा, मगरमच्छ, घड़ियाल, मगर देखने को मिलेगा, मगरमच्छ। ये सारी आपको क्या स्पीसीज, ये सारी चीजें डेल्टाई क्षेत्र में देखने को मिलेंगी। सॉल्ट वाटर, आपको मछलियां मिलेंगी देखने को, तरह तरह की मछलियां, जैसे रोहू है आपका, कतला है, डॉल्फिन मिलेगी आपको, अभी हम आगे बात करेंगे, ये इंडस डॉल्फिन है, इसके बारे में इंडिकेटर भी है, ये कतला है, इस टाइप की आपको मछलियां मिलेगी। इसीलिए जो ये क्षेत्र है ना, इस क्षेत्र में आपको रहने वाले लोगों का जो मुख्य आहार है, वो मुख्य आहार क्या है? मछली चावल, क्योंकि चावल की खेती भी बहुत होती है और मछली भी बहुत मिलती है। तो मछली चावल यहाँ का क्या है, आप वेस्ट बंगाल में चले जाइए, असम में चले जाइए, वहां पे आपको मछली चावल बहुत खाया जाता है। मछली चावल यहाँ का क्या है, मुख्य आहार इस क्षेत्र का। मछली चावल क्या है, वो मुख्य आहार है जो आपको इस क्षेत्र में देखने को मिलेगा। अब वहीं अब हम बात कर लेते हैं डॉल्फिन की बात कर लेते हैं। ये डॉल्फिन, ये देखो, ये गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन में मिल, ये गंगा नदी में पाई जाती है और ये इसको एक गुड इंडिकेटर भी बोला जाता है, जल की शुद्धता का पता लगाती है। इसका दूसरा नाम है Indus dolphin, in, sorry Indus dolphin क्यों, गैंगेटिक डॉल्फिन, गैंगेटिक डॉल्फिन। ये ब्लाइंड होती है, ये कैसी होती है, ब्लाइंड होती है। ब्लाइंड मतलब अंधी होती है, दिखता नहीं है इसको, बस इसके ये, इसका दूसरा नाम भी है, एक दूसरा नाम है इसका सुसु, सुसु डॉल्फिन भी बोलते हैं, अंधी डॉल्फिन या सुसु, स्थानीय लोकल भाषा में लोग बोलते हैं इसको सुसु, ठीक है। तो अत्यधिक मात्रा में गैर उपचारिक औद्योगिक शहरी। अब ये क्या है, ये साफ पानी में ही देखती है। ये आपको गंदे पानी होगा तो गंदे पानी में दिखे, नहीं दिखेगी। अभी देखो पानी कैसा है, गंगा नदी का पानी साफ है, इसलिए डॉल्फिन दिख रही है, ये साफ पानी में दिखती है। अब साफ पानी में दिखने की वजह से इसको क्या कहते हैं, साफ पानी में दिखती है केवल ये, इसीलिए इसे क्या कहते हैं, इंडिकेटर एक टाइप का है, ये वाटर इंडिकेटर है की तरह वर्क करती है कि दिखना स्टार्ट हो जाए। अभी कोविड काल, काल में क्या हुआ था, कोविड पीरियड में अभी एक्टिविटी बंद थी सारी, तो गंगा नदी में पानी जो प्रदूषण लेवल था, वाटर पोल्यूशन, वो कम हो गया था बहुत, तो ये, बा, ये दिख रही थी बार बार ऊपर उछल उछल के आ रही थी, तो जिससे पता लग जाता है इनसे कि ये क्या है, गंगा नदी का पानी पोल्यूटेड नहीं है, साफ है, ठीक है। तो एक इंडिकेटर की तरह काम करती है, जल की शुद्धता का पता लगाती है, कह सकते हो कि ये क्या है, जल की शुद्धता का पता लग जाता है इनसे कि जल कितना शुद्ध है कितना अशुद्ध है का पता लग जाता है।
जल की शुद्धता का पता लग जाता है इससे, ठीक है, वाटर इंडिकेटर की तरह वर्क करते हैं शुशु। तो ये सब क्या है, ये गंगा नदी में ही पाई जाती हैं, और भी हैं आपके, ठीक है। अब हम कुछ बात कर लेते हैं शहरों की। अब हम कुछ शहरों की बात कर लेते हैं, इसके बाद अपने टॉपिक को देखेंगे, एक टॉपिक और बचेगा और उसके बाद हम देखते हैं, ठीक है। तो शहर की बात करें तो देखो गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन में जो शहर है, गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन में आपके कुछ शहर भी हैं, बड़े-बड़े शहर हैं जो नदियों के किनारे हैं, जैसे कि आपका एक शहर है कानपुर, गंगा नदी के किनारे है। लखनऊ गोमती नदी के किनारे है लखनऊ। आपका इलाहाबाद, आपका इलाहाबाद जिसे इलाहाबाद कहते हैं हिंदी में, अब तो प्रयागराज नाम हो गया, इलाहाबाद, इसका अभी नाम चेंज हो गया और वो नाम चेंज होके प्रयागराज हो गया, तो याद रखना ये छोटे मोटे एग्जाम में पूछ लेता है, ठीक है। गुवाहाटी, गुवाहाटी और भी आपके जो शहर हैं वो क्या है, वो गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन में आते हैं। बहुत सारे शहर हैं जो गंगा ब्रह्मपुत्र नदी के, कोलकाता हो गया आपका, पूछ देगा कोलकाता किस नदी के किनारे बसा हुआ है, हुगली नदी। तो इस टाइप के एमसीक्यूज बेस्ड आपके क्वेश्चन भी बन जाते हैं। तो ये क्या है, ये बड़े-बड़े शहर हैं, और ये बड़े-बड़े शहर क्या हैं, इस गंगा ब्रह्मपुत्र नदी के बेसिन में बसे हुए हैं ये सारे शहर, ठीक है। और ये क्या है, 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहर हैं, गंगा नदी के तट पर स्थित है। ये सारे क्या हैं शहर, किसे, ये 10 लाख आबादी से ज्यादा वाले, आबादी से अधिक वाले क्या हैं, शहर हैं। इन शहरों की आबादी क्या है बेटा, 10 लाख से भी ज्यादा है, ठीक है। अब इन शहरों में एक चीज और देखते हैं कि इन शहरों में क्या है, 10 लाख से ज्यादा आबादी है, ये सब गंगा ब्रह्मपुत्र नदी के बेसिन में बसे हुए हैं, बड़े-बड़े शहर हैं जाने माने। और इन शहरों तथा क्या है, एक नेगेटिव पॉइंट और देखते हैं, यहाँ पे कुछ उद्योग धंधे इंडस्ट्रीज लगी हैं, उद्योग कुछ इंडस्ट्रीज लगी हैं। और इन शहरों का भी जो पानी है, शहरों का जो गटर वटर जो सीवेज का पानी है वो क्या है, नदियों में गिरता है।
नदियों में गिरता। अब वो पानी कैसा होता है? गंदा होता। कैसा होता है वो? जो पानी गिरता है वो पानी कैसा होता है? गंदा पानी होता है। और वो गंदा पानी कहाँ गिरता है? नदियों में गिरता जाके। और जब नदियों में गिरता जाके है तो नदियां क्या होती हैं बेटा? नदियां दूषित होती हैं। दूषित मतलब पॉल्यूट होती हैं। नदियों में पॉल्यूशन होता है, मरीन लाइफ इफेक्ट होती है। अब नदियां पॉल्यूशन होती हैं तो जो मरीन लाइफ है, मरीन लाइफ या एक्वेटिक लाइफ बोल सकते हैं, मरीन या एक्वेटिक लाइफ वो क्या है? इफेक्टेड होती है, प्रभावित होती है, विलुप्त भी होने लगती है, मरने लगती है। अब नदियों में ज्यादा आप, ज्यादा आप चीजें अपनी छोड़ोगे, गंदा पानी छोड़ोगे तो वहां रहने वाली मछलियों को भी तो दिक्कत होगी, वो भी प्रदूषित होंगी, फिर उनको खाओगे, बीमारी का घर बनेगा। बहुत सारी चीजें हैं। ये जब आगे हम पढ़ेंगे पॉल्यूशन के बारे में तब हम देखेंगे। फिलहाल तो इतना देख लो कि इन चीजों की वजह से क्या होता है। जैसे झारखंड की सुवर्ण रेखा है, वो गंगा ब्रह्मपुत्र नदी का एक क्या है, एक इसी बेसिन का एक पार्ट है। सुवर्ण रेखा क्या है, उसके, अ, आसपास इंडस्ट्री है, एक, अ, जो टाटा इंडस्ट्री है, ये सब बहुत बड़ी बड़ी इंडस्ट्री है। इसकी वजह से क्या हुआ, उसका पानी में केमिकल छोड़ दिया जाता है, तो एक भी वहां पे म-, कोई भी वाटर एक्वेटिक लाइफ नहीं पाई जाती है, कोई भी फिशिंग फिश विश कुछ भी नहीं पाई जाती वहां पे। क्यों? क्योंकि केमिकल है उस नदी में, पॉल्यूटेड है पूरी नदी सुवर्ण रेखा। क्या है ये? मानव गतिविधियां हैं जिनकी वजह से पॉल्यूटेड हो रही है, पॉल्यूशन क्रिएट हो रहा है। ठीक है, हम अपने विकास के चक्कर में क्या करते हैं, हम बाकी लाइफ है उसको अफेक्टेड पहुंचाते हैं। अब हम कुछ पर्यटन स्थल भी देख लें, लास्ट टॉपिक है हमारा, इसके बाद ये हमारा चैप्टर फिनिश हो जाएगा, पार्ट 2 भी और इसके साथ भी चैप्टर भी। कुछ जैसे पर्यटन स्थल भी हैं गंगा बेसिन में, हम देखें ताजमहल, क्या मिलेगा आपको? आपको ताजमहल देखने को मिलेगा। कहाँ है बेटा ताजमहल? आगरा में है। कौन सी नदी के किनारे? यमुना नदी के किनारे है। आपको इलाहाबाद में गंगा यमुना नदी का संगम मिलेगा, आपको संगम देखने को मिलेगा। ठीक है, वहीं आपको असम में काजीरंगा मानस वन्यजीव प्राणी अभ्यारण्य मिलेंगे, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मिलेगी। काजीरंगा, काजीरंगा जहाँ पे हम बात कर रहे थे एक सींग वाला मानस जहाँ हाथी हैं, ये सारे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मिलेंगे आपको, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज।
ये वन्य जीव अभ्यारण्य, जिन्हें हिंदी में कहते हैं वन्य जीव अभ्यारण्य, ये सारे क्या पर्यटन, पर्यटन स्थल हैं। और ये आपको कहाँ मिलते हैं? ये गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन में मिलेंगे देखने को। तो ये भी आप जान रहे हो, बहुत सारी जनजातियां भी रहती हैं यहाँ पे, ठीक है। इन क्षेत्रों में बहुत सारी जनजातियां रहती हैं। असम में आपको जनजातियां मिलेंगी, अरुणाचल प्रदेश में हैं, झारखंड, बिहार, इन सब क्षेत्रों में क्या है, और कलकत्ता, यहाँ कोलकाता, यहाँ पे आपको क्या है, बहुत सारी जनजातियां देखने को मिलेगी। तो अब आप ये देखिए कि इनसे हम आगे एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन लाएंगे तब हम कवर करेंगे इन, और फिलहाल तो आप ये देखिए कि इस चैप्टर कवर हो चुका है और इस चैप्टर में आपको जो भी था वो पढ़ा दिया गया। एक बार आप इस एनसीईआरटी को रीड कर लें तो आप और अच्छे से कैरी कर पाएंगे। बाकी इसके बेस्ड हम आगे लेक्चर लाएंगे तो उनमें एमसीक्यू जितने भी एनसीईआरटी के चैप्टर पढ़ा दिए हैं उसमें हम एमसीक्यू स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम और अच्छे से कवर कर लेंगे एनसीईआरटी को, ठीक है। तो इस जो ये पूरा चैप्टर है, इस पूरे चैप्टर दो पार्ट में था, पार्ट वन पार्ट टू। तो पार्ट वन और पार्ट टू दोनों में, दोनों की एक कंबाइंड पीडीएफ आपको जो है वो इस TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड करा दी जाएगी, ठीक है। तो चलिए इसी नोट के साथ हम अपने वीडियो का अंत करते हैं। God bless you all and thank you. जय हिंद।